भारत में 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है इस दिन 1971 के भारत पाकिस्तान युद में भारत की जित हुई थी इसी जित का जश्न मनाया जाता है इस युद में भारत ने पाकिस्तान को हरा दिया और पूर्वी पाकिस्तान स्वतंद्र हो गया था दोस्तो इस पूर्वी पाकिस्तान को आज बांगला देश के नाम चे जाना जाता है विजय दिवस पर सहीदो और उनके बलिदान को याद किया जाता है साथी देश के लिए ससस्त्र बलो की भूमिका को मजबुत करने के लिए भी यह दिन मनाया जाता है दोस्तो, साती साथ आपको बता दे कि भारत में 27 जुलाई को कारगिल विजेई दिवस मनाया जाता है यह दिन 1999 में पाकिस्तान पर भारत की जित की याद में मनाया जाता है 26 जुलाई को भारत ये सहिनिकों ने कारगिल की बरफिली चोटियों पर लगबग तीन महिने की लंबी लड़ाई के बाद पाकिस्तानी रेंजर्ज को हराया था दोस्तो भारत और पाकिस्तान के बीच अब तक चार युद्ध हुए है जैसे 1947, 1965, 1971 और 1999 में इन युद्धों में सबसे बड़ा मुद्धा कष्मिर रहा है 1947 में हुये युद्ध को प्रतम कष्मिर युद्ध कहा जाता है 1965 का युद्ध पाकिस्तान के ओपरेशन जिबरालटर के कारण शरू हुआ था इस ओपरेशन के तहद पाकिस्तान ने कश्मिर में स्यना की गुस्पेट कराने की योजना बनाई थी 1971 के युद्ध को बांगलादेश मुक्त संग्राम के नाम से भी जाना जाता है इस युद्ध से बांगलादेश नामक एक नए देश का निर्वान हुआ था 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच सिमा युद्ध हुआ था दोस्तो इन चार भारत और पाकिस्तान के बीच हुए युद्धों के समझोते के बारे में आप में से 90 पतिशत लोगों को पता नहीं होगा तो चलिए मैं आज आपको बताता हूँ तो दोस्तो 1947 के युद्ध में कोई समझोता नहीं हुआ था 1966 में ताशकंद कोशनया पत्र बनाया गया था 1972 में सिमला समझोता हुआ था और 1999 में लाहोर कोशनया पत्र बनाया गया था तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें धन्यवाद